Mahindra bolero pickup Bharat के हर ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर की पहली पसंद और भारत के पिकअप सेगमेंट का बेताज बादशाह। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजिंक्य, आप सभी का स्वागत करता हूं truck talks के इस नए एपिसोड में। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं महिंद्रा की all new launch Bolero Max pickup इस गाड़ी के बारे में। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, आखिरकार कई साल की तगड़ी टेस्टिंग के बाद महिंद्रा ने फाइनली bolero maxx pickup को लॉन्च कर दिया है। आज का ये वीडियो काफी शॉर्ट होने वाला है, जिसमें आपको इस गाड़ी के वेरिएंट, प्राइस और टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताने वाला हूँ। कुछ समय बाद हमारे चैनल पर इस गाड़ी के एक्चुअल मॉडल का रिव्यू भी आने वाला है, तो चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। आइए सबसे पहले बात करते हैं वेरिएंट्स और प्राइसिंग के बारे में। कंपनी ने इस गाड़ी को तीन वेरिएंट्स में लॉन्च किया है, वो है bolero maxx pickup city 3000, city 3000 LX और सिटी 3000 VXI। साथ ही में इसमें आपको नियो गोल्ड, ड्रिजल सिल्वर और व्हाइट जैसे कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, ताकि ग्राहक अपनी पसंद के अनुसार उनका पसंदीदा कलर चुन सके। आइए जान लेते हैं सबसे महत्वपूर्ण चीज, यानी कि इस गाड़ी की प्राइस के बारे में। तो दोस्तों, इस गाड़ी की जो इंट्रोडक्टरी एक्स शोरूम प्राइस है वो कुछ इस प्रकार है। सिटी 3000 वेरिएंट की प्राइस है seven lakh sixty eight thousand rupees. City 3000 LX variant की प्राइस है seven lakh seventy two thousand rupees और सिटी 3000 VXI variant की प्राइस है seven lakh eighty seven thousand rupees. दोस्तों, ये एक शोरूम प्राइस है, इस चीज का ध्यान दीजिएगा। अधिक जानकारी के लिए आप आपके नजदीकी महिंद्रा के शोरूम अथवा डीलरशिप में विजिट कर सकते हैं। आइए जानते हैं गाड़ी के माइलेज और टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इसमें आपको महिंद्रा का 4 cylinders inline M two D I engine मिल जाता है, जो इसे पैंसठ एच पी की यानी कि 48.5 किलोवाट की ताकत और एक सौ पिचानवे न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है। इस गाड़ी की पेलोड कैपेसिटी है 1.3 टन यानी कि 1300 किलो की। पीछे के लोडिंग ट्रे यानी कि कार्गो बॉक्स के डायमेंशंस की बात करें तो है 2500 बाई 1700 मिलीमीटर की, यानी कि इसकी लंबाई है 8.2 फीट की और चौड़ाई है 5.6 फीट की, यानी कि काफी लंबा और चौड़ा लोडिंग ट्रे आपको इस गाड़ी में मिल जाता है, जो इसे हर प्रकार के एप्लीकेशंस के लिए सूटेबल बना देता है। bolero maxx pickup का कंपनी क्लेम माइलेज है 17.2 किलोमीटर प्रति लीटर का। साथ ही में इसमें आपको महिंद्रा की आई मैक्स टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जिसमें आपको जियो फेंसिंग, रूट प्लानिंग और व्हीकल ट्रैकिंग जैसे आधुनिक फीचर्स भी कंपनी फिटेड मिल जाते हैं। इसका कैबिन काफी चौड़ा है, जिसमें ड्राइवर प्लस 2 सीटिंग व्यवस्था दी गई है। इसमें आपको काफी comfortable height adjustable driver seat मिल जाता है। उसी के साथ साथ पीछे की तरफ आपको एलईडी टेल लैंप्स मिल जाते हैं, जो काफी ब्राइट है और पीछे से आने वाले वाहन को सतर्क करते हैं। आगे की तरफ इसमें आपको कंप्लीटली नया ग्रिल, क्लियर लेंस हेडलैम्प्स और टर्न सेफ लाइट्स मिल जाते हैं, यानी कि जब गाड़ी मुड़ेगी तब इसके हेडलाइट्स भी उस दिशा में मुड़कर आपको काफी अच्छा रोड जो है रात के वक्त दिखाने वाले हैं। इसमें आपको आगे की तरफ काफी कॉम्पैक्ट और स्ट्रॉन्ग बोनेट मिल जाता है, जो गाड़ी की सेफ्टी एनहांस करता है। 17.2 किलोमीटर के माइलेज के साथ और 20,000 किलोमीटर की सर्विस इंटरवल के साथ ये गाड़ी काफी पॉकेट फ्रेंडली भी होने वाली है।
इस गाड़ी पर आपको कंपनी की तरफ से तीन साल या एक लाख किलोमीटर की वारंटी भी दी गई है। साथ ही में 5.5 मीटर के छोटे टर्निंग सर्कल रेडियस और कॉम्पैक्ट डायमेंशंस के साथ इस गाड़ी को शहर की कई सारी तंग गलियों में आप इजीली चला सकते हैं। और बढ़िया पिकअप के साथ यानी कि पैंसठ एचपी की ताकत और एक सौ न्यूटन मीटर के टॉर्क के साथ किसी भी प्रकार के घाट या फ्लाई ओवर को ये गाड़ी बड़ी आसानी से टैकल कर सकती है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको महिंद्रा की नई bolero maxx pickup, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। दोस्तों ये एक शॉर्ट वीडियो था जिसमें हमने आपको इस गाड़ी के Price, Mileage और स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताया है, लेकिन जल्दी हम इस गाड़ी का एक्चुअल रिव्यू लेकर आपके साथ आने वाले हैं, तो चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। मैं मिलता हूं आपको ऐसी किसी धमाकेदार गाड़ी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।